जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों, indian army में All India RT JCO की वैकेंसीज आ चुकी हैं। अभी कुछ दिनों पहले दोस्तों मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें केवल चार स्टेट के लिए ही वैकेंसीज आई थी, लेकिन उस जो नोटिफिकेशन थी उस नोटिफिकेशन के लिए दोस्तों indian army ने कैंसिल कर दिया है और फिर से एक नई नोटिफिकेशन जारी की है। तो इस नोटिफिकेशन में आप देख सकते हैं दोस्तों, ऑल इंडिया भर्ती निकली हुई है। मतलब आप इंडिया के किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं और JCO RT यानी कि religious teacher बनना चाहते हैं आर्मी में, जिसके लिए हम धर्मगुरु के नाम से भी जानते हैं, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दोस्तों पूरी इंडिया के लिए ये जो वैकेंसीज हैं वो आ चुकी हैं और यहाँ पर पोस्ट की वैकेंसीज की डिटेल्स भी दी गई है और ये बहुत बड़ी नोटिफिकेशन है दोस्तों। इसको पूरा मैं आज आपके लिए पढ़ के बताऊंगा, जो जो इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट होंगे पूरे के पूरे कवर करेंगे। और सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों कि इस पोस्ट के लिए आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फिलअप कैसे करना है वो भी हम आपके लिए बिल्कुल बताएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन ओपन फ्रॉम 11 जनवरी 2021 से 9 फरवरी 2021 तक। मतलब दोस्तों 11 जनवरी 2021 से 9 फरवरी 2021 के बीच में आप जो है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अब आप पुराने नोटिफिकेशन को भूल जाइए जिसमें केवल चार स्टेट के लोग थे जो कि इस भर्ती में अप्लाई कर सकते थे। अब ये जो भर्ती है दोस्तों ऑल इंडिया भर्ती हो चुकी है, क्योंकि religious teacher की दोस्तों जो वैकेंसीज हैं वो ऑल इंडिया ही आती हैं, लेकिन इस बार पता नहीं क्यों केवल आर्मी ने जो पहली बार जो नोटिफिकेशन जारी की थी उसमें चार स्टेट के ही बच्चे थे, कैंडिडेट्स थे जो कि इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते थे। लेकिन दोस्तों indian army को शायद अपनी गलती का एहसास हुआ और उन्होंने एक नई नोटिफिकेशन अपनी वेबसाइट पर अपलोड की है, ठीक है। तो वो जो नोटिफिकेशन है आपके सामने है इस समय। अब इस नोटिफिकेशन में दोस्तों आप देख सकते हैं indian army ने अमेंड करके बिल्कुल साफ-साफ कह दिया है कि इंडिया के किसी भी स्टेट के जो आप अगर रहने वाले हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों, applications are invited from eligible Indian male candidates for recruitment of religious teacher in army, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है इंडियन मेल कैंडिडेट्स, किसी भी स्टेट का नाम नहीं लिखा गया। तो सबसे पहले दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पर वैकेंसीज कितनी हैं। पंडित के लिए 171 वैकेंसीज हैं, पंडित गोरखा के लिए 9 वैकेंसीज हैं, ग्रंथी के लिए 5, मौलवी के लिए 5, उसके बाद मौलवी सिया के लिए 1, पादरी के लिए 2 और बौद्ध मोंग के लिए 1 वैकेंसी है, ठीक है। तो ये तो होगी आपकी वैकेंसीज की डिटेल।
और दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि इसके जो एज लिमिट है वो 25 से 34 साल ही रहेगी, इसमें कोई भी चेंज नहीं है। आपकी डेट ऑफ बर्थ दोस्तों 1 अक्टूबर उन्नीस सौ सतासी से 30 सितंबर उन्नीस सौ छियानवे के बीच में होनी चाहिए, तभी आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। Education Qualification दोस्तों सेम रहेगी जो कि पहले थी, लेकिन फिर से मैं आपके लिए एक बार रिपीट कर देता हूं। तो पंडित गो पंडित के लिए दोस्तों आपको अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास में दोस्तों शास्त्री, आपको सबसे पहले तो ग्रेजुएट होना चाहिए किसी भी पद में अप्लाई करने के लिए आर टी जे सी ओ के। उसके बाद में दोस्तों आपके पास में Pandit and Pandit Gorkha for Gorkha regiment, Hindu candidates with Acharya in Sanskrit, आपको आचार्य होना चाहिए संस्कृत में, और Shastri in Sanskrit with 1 year diploma of karmakand, ठीक है, ये आपके Education Qualification होनी चाहिए। ग्रंथि के लिए कैंडिडेट्स विद ज्ञानी इन पंजाबी, मौलवी के लिए दोस्तों मुस्लिम कैंडिडेट विद मौलवी आलिम इन अरबिक, और पादरी के लिए इसी तरह से दोस्तों जो भी इसकी Education Qualification है मैं अपनी पिछली वीडियोस में डिटेल में बता चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उनका जो लिंक है वो आपको मिल जाएगा, उन वीडियो को आप देख सकते हैं जिसमें मैंने दोस्तों आपके लिए बिल्कुल डिटेल में बताया है सब कुछ। तो सबसे पहले आपका जो मेन पॉइंट था दोस्तों वो मैं आज कवर करने वाला हूँ। आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर आपकी हाइट, चेस्ट, वेट और फिजिकल फिटनेस क्या होगा, पूरा का पूरी जानकारी हम आपको देने वाले हैं। तो सबसे पहले तो हाइट देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पे for general 160 centimetre, for Gorkha and Ladakhi region candidates 157 centimetre, Andaman and Nicobar island Lakshadweep इनकी होगी 155 सेंटीमीटर, ठीक है। तो अगर आप नॉर्मल हैं दोस्तों, गोरखा नहीं है, लद्दाखी नहीं है, अंडमान निकोबार के नहीं है, तो आपकी जो हाइट है वो 160 सेंटीमीटर होना अनिवार्य है। तो 160 सेंटीमीटर हाइट ज़्यादा नहीं है, बहुत कम ही है दोस्तों। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों चेस्ट की बात करें तो 77 सेंटीमीटर फॉर ऑल, ठीक है, सभी के लिए 77 सेंटीमीटर चेस्ट होना जरूरी है। वेट है दोस्तों for general less than Gorkha and Ladakhi 50 KG और फॉर गोरखा एंड लद्दाखी रीजन के लिए 48 केजी। गोरखा और लद्दाखी रीजन के कैंडिडेट्स को छोड़कर सभी के लिए 50 केजी वेट होना अनिवार्य है। और गोरखा और लद्दाखी रीजन के अगर आप रहने वाले हैं तो आपको 48 केजी वेट होना जरूरी है। फिजिकल फिटनेस दोस्तों आप देख सकते हैं, candidate should be able to run 1600 metre in 8 minute, मतलब आपकी 1600 मीटर की Running होगी जिसके लिए आपको 8 मिनट में पूरा करना होगा, ठीक है। ये होगी दोस्तों आपकी फिजिकल की डिटेल। एप्लीकेशंस कैसे इनवाइट करने हैं वो भी हम आपको बताएंगे, लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पर जो आपका written examination, Interview and terms of enrolment है, तो दोस्तों आपका जो रिटन एग्जाम है वो होगा आपका 27 जून 2021 के लिए। ये डेट दोस्तों कंफर्म है, 27 जून 2021 के लिए जो है वो आपका रिटन एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा, ठीक है। उसके बाद में सिलेबस के लिए भी मैं एक वीडियो बना चुका हूँ डिटेल में, लेकिन यहाँ फिर से आपको बता दे रहा हूँ कि आपके दो पेपर होंगे। पेपर वन में आपकी जनरल नॉलेज आएगी और पेपर टू में आपका स्पेसिफिक टू रिलीजियन डोमिनेशन, मतलब आप जिस जैसे पंडित, मौलवी, बौद्ध मॉन्क या फिर पादरी के लिए कर रहे हैं तो पेपर टू में आपके धर्म से संबंधित आपसे बातें पूछी जाएंगी। लेकिन पेपर टू कॉमन होगा जो कि दोस्तों ओनली क्वालिफाई पेपर होगा, इसके लिए आपको क्वालिफाई करना जरूरी है, जिसमें दोस्तों 100 नंबर का क्वेश्चन पेपर होगा और आपको 40 नंबर लाने अनिवार्य होंगे। टोटल क्वेश्चन 50 होंगे, एक क्वेश्चन दो पेपर का होगा, सॉरी दो नंबर का होगा और नेगेटिव मार्किंग भी यहाँ पर दी जा रही है, 0.5 की यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग होगी। पेपर टू दोस्तों 100 नंबर का होगा, जिसमें पासिंग मार्क्स आपके 40 होंगे और टोटल मार्क टोटल क्वेश्चन आपके 50, एक क्वेश्चन दो नंबर का होगा और यहाँ पर भी 0.5 की आपकी माइनस मार्किंग होगी, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपका उस, अगर आप ये दोनों पेपर क्वालिफाई कर जाते हैं तो आपका होगा Interview. आप देख सकते हैं दोस्तों paper one is a common to candidates and and is a qualify exam only. Candidates scoring minimum forty marks marks in paper one will only be assessed in paper two. अगर आप पेपर वन में 40% मार्क्स ले आते हैं तो आपके लिए पेपर टू के लिए कॉल लेटर आ जाएगा। Marks obtained in paper one will not be counted for preparation of merit list for appearing in the interview और फाइनल सिलेक्शन। उसके बाद में है दोस्तों candidates who have been shortlisted based on marks only in paper two will be interviewed by the board of officer at one A S C training centre Bangalore and thirty nine G T C. तो आपका जो Interview होगा, अगर आप पेपर टू में पास हो जाते हैं तो आपका जो Interview होगा दोस्तों वो one A S C centre Bangalore या फिर thirty nine G T C Varanasi में होगा, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हम बात कर लेते हैं आपका How to Apply. सबसे बड़ा पॉइंट है, यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा दोस्तों। लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है। तो आपके लिए हम बताने जा रहे हैं दोस्तों यहाँ पर बहुत बड़ा पॉइंट कि आपको अप्लाई कैसे करना है, ठीक है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है वो आपके ओपन हो चुके हैं, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर दोस्तों online apply आपको कैसे करना है। यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है दोस्तों ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन वेबसाइट ये है W W W dot join Indian army dot N I C dot in. इसका जो लिंक है वो आपके लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। उसके बाद में दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे candidates can click on click eligibility on W W W dot join Indian army dot N I C dot in and can apply online for chosen oblique eligible career option in the Indian Army. For online application candidate should carry the following. ये आपके पास में डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए जब आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने के लिए जा रहे हो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों ये ये है प्रोसीजर फॉर online apply. अगर आप इस नोटिस को भी देखना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से इसको डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं। सबसे पहले आपको क्लिक करना होगा अप्लाई ऑनलाइन पे off on the home page of J C O R enrolment, ठीक है, जो कि आर्मी की वेबसाइट होगा। फिर उसके बाद में आपके सामने रजिस्ट्रेशन फॉर्म आ जाएगा, आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म पे दोस्तों क्लिक कर देना है। उसके बाद में रजिस्ट्रेशन फॉर्म क्लिक करने के बाद में आपके पास में एक ओटीपी आएगी, आपकी ईमेल आईडी उसको आपको डालना है। फिर आपके जो यहाँ पर जो डिटेल्स दी गई है ये आपको पूरी की पूरी फिलअप करना है। उसके बाद में जो है आपका वो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। उसके बाद में आपके पास में एडमिट कार्ड आएंगे, फिर आपका जो आगे का प्रोसेस होगा आपके लिए पता चलता रहेगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आप डिटेल में चाहते हैं कि मैं आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फिलअप कैसे करना है करके बताऊं तो आप हमारे लिए कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।